वेल्कम फरेंड्स ये क्लास 12 का महत है इसके अंदर कोस्ते ने आज का कि वेरिफाई करना है रोल्स थेओरम को फोर्दा फंसन हमें इस फंसन के लिए जो कि इस इंटरवल के बीच में बिलॉंग करता है जिरो से पाई बैदो हमें इस फंसन को प्रूव करना है कि ये रोल्स के लिए पहली सर्थ होती है कि जो function है वो continuous होना चाहिए closed interval के बीच में तो अगर आपने sin x का graph देखा होगा तो 0 से पाई का graph तो कीश सकते हैं तो यानि यह continuous होता है तो लिख देंगे कि यह जो function है कि function is या given function लिख सकते हैं given function is continuous continuous है in continuous है in close interval 0 से पाई बाई दो और दूसरा अब जो continuous के बाद अब हम यह चेक करते हैं कि यह differentiable होना चाहिए closed interval में तो इसका derivative देख लो तो इस function का derivative करोगे तो क्या आएगा sin x का derivative होता है minus का sin x का derivative क्या होता है sin x का derivative cos x हो रही है तो आपका plus का आएगा sin x का derivative cos 2x और chain rule से 2x का derivative 2 आजाएगा तो हम यहां लिख देते हैं चलो ठीक है तो 2 cos 2x जो गया तो इसका भी अगर हम देखें ग्राफ तो 0 से पाई बाई दो मतलब ओपन इंटर्वल में यह भी डिफेंसियबल होता है यानि इसके हर पॉइंट पर हम एक टेंजेंट या स्लोप अव टेंजेंट की सकते हैं तो यहां पर लिख देंगे कि जो फंसन है यह एकजिस्ट करता है इन ओपन इंटर्वल 0 से पाई बाई दो तो इसलिए हैंस इस प्रकार एफ जो है इज डिफेंसियबल लिख सकते हो या डिफेंसियबल लिख सकते हो डिफेंसियबल लिख सकते हो डिफेंसियबल इन 0 से पाई बाई दो दो सर्ते पूरी हो गई अब मतलब यह पाई बाई दो जो है वो चेक करेंगे ठीक है तो फंसन क्या था आपका साइन दो एक्स था तो आप यहां पर साइन दो एक्स की जगे जिरो पुट करेंगे तो साइन जीरो 0 degree, तो 0 degree 0 होता है, ऐसी यहाँ पर लिगेंगे, sin 2 multiply 5 by 2, 2 से 2 कड़ गया, तो sin by, तो n pine पर sin 0 होता है, तो इसले एक pine पर भी यह 0 होगा, तो इसका मतलब यह भी equal हो गया, तो लिग देंगे here, here जो all condition ने वा अप्लाई हो रहा है, तो here's rolls लिख देंगे rolls ठीक है लिख देंगे rolls यहाँ को मा एस rolls theorem rolls theorem are applied यानि applied हो रहा है यहाँ फिलिख सकते हैं satisfied ठीक है satisfied यानि satisfied हो रहा है तो satisfied के बाद लिख दोगे की hence तो अब इसके बाद क्या लिखेंगे hence अब लिख लेंगे hence there exist माल लेंगे there exist a point point c belongs to open interval 0 से 522 के बीच में कोई point belong करता है तो such that ऐसे belong करता है कि अब इस function का जो derivative में वो point c रखेंगे तो वो 0 के equal होगा तो हमने derivative लिया था तो आए था 2 cos 2 2 cos 2x बराबर 0 आए था तो हम put कर देंगे x के जगे c तो आज आएगा 2 cos 2c equal to 0 तो बट्ट में चल जाएगा तो cos 2c बराबर में 0 और cos 2c बराबर में 0, 0 किसका मान होता है तो यह होता है cos πy by 2 का मान ठीक है तो cos से cos रड़ जाएगा तो 2c बराबर πy बट्टा 2 अब इस दो डिवेड में जाएगा तो सीखेंगे यह value आ रहे है πy by 4 यह इसके बीच में बिलोंग कर रहा है तो लिख देंगे hence c जो है वो बिलोंग करता है open interval 0 से πy by 2 के बीच में तो so roles theorem is verified तो जो roles theorem में वो verified हो रहा है ठीक है बड़ी है